हेलो एवरीवन, I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो बहुत सारे लोगों ने कमेंट सेक्शन में मुझसे ये पूछा था कि आप अपने एग्ज़ाम का रिव्यू दीजिए, आपका एग्ज़ाम कैसा हुआ N T P C C B T two का। तो मैं आप लोगों को ये बता देना चाहती हूँ, जो लोग भी नहीं जानते हैं कि आ, मेरा जो है लेवल सिक्स एंड फोर जो है मेरा एग्ज़ाम नहीं था, तो फिर भी मैंने जो है जो जिन लोगों ने भी एग्ज़ाम्स दिए उनके रिव्यू देखे मैंने, और बहुत सारे लोगों ने मुझे बताया भी कि एग्ज़ाम्स का लेवल कैसा था। तो उन लोगों से बहुत कुछ सीखने को मिला। और जो मेरा आगे का एग्ज़ाम है लेवल टू एंड थ्री के लिए है, तो जिन्हें नहीं पता मैं बता दे रही हूँ, मेरा लेवल फोर, फाइव एंड सिक्स के लिए एग्ज़ाम नहीं था। मेरा जो अपकमिंग एग्ज़ाम्स है लेवल टू एंड थ्री के लिए, सिर्फ उसी के लिए, क्योंकि मेरा जो है वो ट्वेल्थ बेसिस पे था, न कि ग्रेजुएशन लेवल पे। दैट्स वाई टू एंड थ्री ही है। तो उसके लिए जो है जो अभी एग्ज़ाम्स हुए हैं फोर एंड सिक्स के लिए, उससे क्या सीखने को मिला, और अगर आपका भी आगे एग्ज़ाम है तो वो आप क्या अप्लाई कर सकते हैं, क्या देख सकते हैं। पहली बात तो जो अभी एग्ज़ाम्स हुए हैं सबका यही कहना है कि एग्ज़ाम जो है काफ़ी टफ़ आया था। तो मुझे भी ये लगा, क्योंकि पर्सनली लोगों ने भी कुछ लोग थे जिनका एग्ज़ाम था, तो उन्होंने भी मुझे बताया कि हाँ एग्ज़ाम्स का लेवल जो था वो काफ़ी ज़्यादा हाई था। बट आप ये भी तो सोचिए कि लेवल किस चीज़ के लिए हो रहा है। अगर काफ़ी एग्ज़ाम, पहली बात तो अगर बहुत इजी देंगे तो कट ऑफ बहुत हाई जाएगी, अगर बहुत हार्ड एग्ज़ाम देंगे, बहुत टफ पेपर्स बनाएंगे तो कट ऑफ भी कम ही जाएगी, और ऐसा कुछ भी नहीं है। बट हाँ, उन लोगों सबके हिसाब से पेपर जो है काफ़ी टफ था, तो टफ था। और आप लोग भी कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं कि कैसा था रियली में आप, क्योंकि बहुत सारे लोग अगर कमेंट करेंगे तो पता चलेगा ना कि रियली में बहुत ज़्यादा टफ था या नहीं। बट हाँ, सुनने में तो आ रहा था कि काफ़ी ज़्यादा टफ था तो, लेकिन बट हाँ, कुछ लोग ये वो भी बोल रहे थे कि ऐसा नहीं था कि पूरा का पूरा पेपर ही टफ था, कुछ मॉडरेट क्वेश्चंस, कुछ इजी क्वेश्चंस थे भी थे। बट हाँ, उनके जो नंबर्स थे, जैसे मान लीजिए जीके की बात करें तो पचास क्वेश्चंस थे, तो जिसमें से सिर्फ बीस ही क्वेश्चन ऐसे थे, मतलब लेस देन फिफ्टी परसेंट ही ऐसे क्वेश्चंस थे जो इजी टू मॉडरेट थे। बाकी उससे ऊपर जो जितने भी क्वेश्चंस थे वो काफ़ी ज़्यादा, मतलब या तो आप तुक्का लगा सकते हो या तो फिर जो है कुछ कुछ भी लगा सकते हो, ऐसा कुछ करके। तो ये था, ये हो रहा था। तो क्या सीख मिलता है यहाँ से, आप क्या क्या मुझे पॉइंट्स मिल सकते हैं। पहला पॉइंट तो जो करंट अफेयर है वो आ तो रहे हैं, रिसेंट के भी कुछ आ रहे हैं, बट उतने ज़्यादा नहीं आ रहे हैं जो कि पहले के प्रीवियस ईयर के कुछ ज़्यादा ही आ रहे हैं। Previous year in the sense का मतलब दो हज़ार इक्कीस का, आ, मतलब पिछले साल के काफ़ी ज़्यादा आ रहे हैं। और ये भी सुनने को मिला कि जो आपकी मैगज़ीन्स वगैरह हैं उनसे उतना ज़्यादा नहीं आ रहा है, और जो डेली करंट अफेयर्स देखते हैं उनके लिए काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट हुआ होगा। तो अब उतना टाइम तो नहीं रहा कि आप डेली करंट अफेयर उतने के पीछे से सब देखो, बट हाँ, जिन्होंने भी पहले से करंट अफेयर डेली देख रखा है या फिर वीकली देख रखा है तो उनके लिए काफ़ी बेनिफिट होगा। और हाँ, आप रिवाइज़ कर सकते हैं। दूसरी बात कि जिनका मैथ्स के भी टफ आ रहे हैं और रीजनिंग के भी पज़ल वाले क्वेश्चंस काफ़ी ज़्यादा आ रहे हैं, तो जिनकी पज़ल बनाने का जो स्पीड है वो काफ़ी अच्छा है, तो वो काफ़ी अच्छा कर लेंगे पज़ल में। बट हाँ, दूसरी बात है कि एग्ज़ाम से अगर पज़ल्स आते हैं सबसे पहले उनको स्किप करिए, सबसे पहले हटाइए उनको। कब अटैम्प्ट करिए? जब लास्ट में आपके पास टाइम हो तब अटैम्प्ट करिए, वरना पज़ल में फंस जाए, क्योंकि पज़ल क्या होता है कि सारे स्टेटमेंट, सारे लाइंस आपको ध्यान में पढ़ने पढ़ने पड़ेंगे। एक भी पज़ल गया, एक भी लाइन मिस हुई या फिर आपने गलती से कुछ अलग पढ़ लिया तो सारा का सारा पज़ल का सत्यानाश हो जाएगा। तो यही है कि पज़ल लास्ट में करेंगे, थोड़ा सा रिलैक्स भी रहेगा कि चलो ठीक है मेरे ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन हो गए हैं और आ, सिर्फ यही कुछ क्वेश्चंस बाकी हैं, जैसे पज़ल्स वगैरह ही हो गया। तो रीजनिंग में पज़ल का जो थोड़ा मसला है, और मैथ्स की बात करें तो मैथ्स में भी कुछ क्वेश्चन जो आ रहे हैं वो ठीक ठाक हैं, बट हाँ ज़्यादा क्वेश्चन हार्ड आ रहे हैं, तो जिनकी मैथ्स अच्छी है वो काफ़ी अच्छा कर सकते हैं। और यहाँ पे अगर देखिए अटेम्प्ट की बात करें तो अटेम्प्ट जो है लोगों के लगभग हम सेवेंटी टू नाइन्टी के बीच में ज़्यादा बच्चों के रहने, सेवेंटी टू नाइन्टी। तो बट हाँ यही है कि हम लोगों को भी यही मान के चलना है कि अगर हमारे अटेम्प्ट बहुत ज़्यादा नहीं हो पा रहे तो इसे घबराना नहीं है, और इसमें तो नॉर्मलाइजेशन तो होना नहीं है, और उसके बाद जो है जो होगा देखा जाएगा। बट हाँ एग्ज़ाम्स आप लोगों की टू थ्री एंड फाइव जो है, टू थ्री एंड फाइव, हाँ ये तीनों की एग्ज़ाम्स डेट भी अनाउंस हो चुकी है। वैसे तो ये टेंटेटिव डेट अनाउंस हो चुकी हुई है, बट हाँ आप इतना तो मान के सक मान के चल ही सकते हैं कि बारह जून के बाद ये एग्ज़ाम्स कंडक्ट करा दिए जाएंगे, इतना तो श्योर है। और उसके बाद जो है जो जैसा भी मेरा एग्ज़ाम जाएगा, जिस भी तरीके का जाएगा, मैं आपसे ज़रूर शेयर करूँगी, शेयर करती रहूँगी। और आगे भी और बीच-बीच में भी जो मुझसे कुछ जो भी एग्ज़ाम्स होंगे जिनके भी आप रिव्यू चाहेंगे आप हमें कमेंट सेक्शन में बताइएगा। और हाँ ये भी बताइएगा कि आपने अगर ये दोनों एग्ज़ाम्स लेवल सिक्स के एंड लेवल फोर के दिए हैं तो एक बार ज़रूर आप रिव्यू लिखिएगा कि हाँ कैसा आपका पेपर रहा और आपने पहली बात कितना क्वेश्चन, कितने क्वेश्चंस अटेम्प्ट किए हैं। और इसमें अगर करंट अफेयर की बात करें तो करंट अफेयर जो है वो लगभग नाइन टू टेन के बीच में आ रहे हैं और साइंस के भी क्वेश्चन शायद उतने नहीं पूछे जा रहे हैं। मुझे श्योर तो नहीं पता, बस ये मैंने जितनी भी बातें सुनी हैं बस मैं उसी से आपको बता रही हूँ। तो मेन मोटो यही था कि, और हाँ एक बहुत इंपॉर्टेंट बात कि जो भी Testbook जिन्होंने अप्लाई लगा रहे हैं, जो भी आप Testbook के टेस्ट लगा रहे हो वो तो आप बंद कर दो, उससे कोई फ़ायदा नहीं होने वाला। ये मैंने बहुत बच्चों से सुना है, ठीक है। तो मैं भी अब Testbook का नहीं लगाने वाली, फर्दर नहीं प्रोसीड करने वाली जो भी आगे टेस्ट है। वैसे मैंने बहुत ज़्यादा लगाए भी नहीं है। मेन फोकस क्या है, सिर्फ मेन फोकस ये होना चाहिए कि आप जितना भी आपने स्टडी करा है उसको सिर्फ और सिर्फ रिवाइज़ करिए। ज़्यादा से ज़्यादा रिवीजन ही कुछ कर सकता है और बाकी कुछ भी नहीं। और तो जो भी आगे होगा वो हम आपसे डिस्कस करेंगे। So thank you for watching, मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में।